दोस्तों कैसे आप सब, उम्मीद करते हैं आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। दोस्तों जैसा कि आपको पता है panchayat sahayak भर्ती से रिलेटेड हम हर एक लेटेस्ट अपडेट लगातार आपको दे रहे हैं। दोस्तों आज जो panchayat sahayak भर्ती से रिलेटेड हम इस वीडियो में आपको जानकारी देने वाले हैं वो जानकारी पेमेंट को लेकर है। किस तरीके से आपको पेमेंट देने का आदेश आ गया है उसी के बारे में यहाँ पे निर्देश जारी किए गए हैं। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि इस तरीके से एक दिसंबर से ही पेमेंट देने के आदेश आ गए थे, लेकिन अभी भी बहुत जगहों पे पेमेंट नहीं दिया गया है। तो इसी संबंध में मैं आपको दोस्तों इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि आखिर कारण क्या है और किस तरीके से निर्देश दिए जा रहे हैं, किस तरीके से यहाँ पे आदेशित किया जा रहा है कि पेमेंट दे दिया जाए। दोस्तों इससे पहले मैं आपसे निवेदन करूंगा, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल का बेल आइकन भी दबा लीजिए ताकि आपको हर एक लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले मिले और आप सही जानकारी से रूबरू हो सके। तो चलिए दोस्तों चलते हैं इस वीडियो में आगे, देखते हैं किस तरीके से यहाँ पे पेमेंट के आदेश किए जा रहे हैं और क्या पेमेंट संबंधित जानकारी यहाँ पे दी जा रही है। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को, और इस वीडियो को आप लास्ट तक जरूर देखिएगा। दोस्तों आप देख रहे हैं आज दिनांक सात एक दो हज़ार बाईस को अपर मुख्य सचिव महोदय पंचायती राज उत्तर प्रदेश शासन की अध्यक्षता में आहूत समीक्षा बैठक में यह निर्देश प्राप्त हुए हैं कि समस्त ग्राम पंचायतों में तैनात किए गए पंचायत सहायकों का माह दिसंबर 2021 का मानदेय का भुगतान करके भुगतान का प्रमाण पत्र दिनांक पंद्रह एक दो हज़ार बाईस तक उपलब्ध कराया जाना है। अतः उक्त प्राप्त निर्देशों के अनुपालन में निर्देशित किया जाता है कि मंडलांतर्गत जनपदों की ग्राम पंचायतों में तैनात समस्त पंचायत सहायकों का माह दिसंबर 2021 का मानदेय भुगतान करते हुए भुगतान किए जाने का प्रमाण पत्र दिनांक दस एक दो हज़ार बाईस तक उपलब्ध कराया जाना सुनिश्चित करें, ताकि उक्त सूचना एवं प्रमाण पत्र को निर्देशालय में दिनांक पंद्रह एक दो हज़ार बाईस तक संकलित कर उपलब्ध कराया जा सके। दोस्तों आप देख रहे हैं किस तरीके से यहाँ पे निर्देशित किया जा रहा है कैसे भी पंद्रह दिसंबर तक, पंद्रह जनवरी तक यहाँ पे पेमेंट दे दिया जाना है और पंद्रह जनवरी तक सचिवालय में निर्देशालय में रिपोर्ट भी लगानी है। तो दोस्तों ये है बड़ी जानकारी पेमेंट को लेकर। तो इसका मतलब यह है कि सभी को पेमेंट अब मिल जाने वाला है, दस तारीख से पहले ही मिल जाने वाला है। तो दोस्तों ये थी बहुत बड़ी जानकारी पेमेंट को लेकर। ऐसी ही तमाम जानकारी के लिए आप हमारे साथ बन रहे हैं, हम आपको हर एक लेटेस्ट अपडेट से लगातार रूबरू कराते रहेंगे। आपसे निवेदन करेंगे आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। दोस्तों फिलहाल के लिए विदा लेंगे, मिलते हैं अगली वीडियो में अगली जानकारी के साथ। जय हिंद।